हुड़कट प्रकरण में ग्यारह लाख इकसठ हजार का मुद्देमाल जब्त किया गया है। हिंगणघाट के कोठारी कॉम्प्लेक्स में रहने वाले हरिया हुरकट इनके 27 लाख की चोरी हुई थी।
इस प्रकरण में पुलिस द्वारा दो आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। खामगांव खेरडी सारोला के लहू दगड़ू धनरे और बुल्ढाना जिला के पेन सावली के राजेंद्र सोनू भोसले ये आरोपियों के नाम है। आरोपियों की ओर से ग्यारह लाख इकसठ हजार दो सौ अकरा का मुद्देमाल जब्त किया गया। हिंगनघाट के हरीश हुरकट और परिवार रिश्तेदार के अंत्य विधि के लिए nagpur गए थे। कुछ अज्ञात चोरों ने घर में प्रवेश करके सोने चांदी गहने के साथ 45 लाख का माल चोरी जाने की तकरार नोंद की गई थी। उसके बाद चोरी में का 20 तोला सोना घर पे मिलने पे तकरारकर्ता ने पुलिस को जानकारी दी। चोरी किए गए माल का विवरण कम किया गया। इस गुना का तपास शुरू करने के बाद आरोपियों को गिरफ्तार करने में पुलिस को सफलता मिली। जिला के पुलिस अधीक्षक इन्होंने विशेष ध्यान देकर साइबर सेल के माध्यम से गुनाह के आरोपियों का शोध लगाया। मोबाइल टावर लोकेशन से घटना के दिन बाहर गांव से आए हुए कॉल, घटना के बाद बाहर गांव से कितने कॉल आए गए हैं यह देखा गया। मोबाइल टावर लोकेशन इस गुनाह में महत्वपूर्ण रहा है। हिंगनघाट से रवि एनोरकर की रिपोर्ट।